यूट्यूब चैनल एमर्स। बच्चों, ये आप देख सकते हैं कि अपने आप में एक बड़ी वैकेंसी आपके लिए सामने आई है और ऐसा नहीं है कि अगर आप यहाँ पर ट्राइबल स्टूडेंट देख रहे हैं तो इसमें आप लोग अप्लाई नहीं कर सकते, इसमें हर कोई अप्लाई कर सकता है, ठीक है? क्योंकि अब जो इसका पैटर्न है वो काफ़ी हद तक बदल दिया गया है। जैसा सबसे पहले तो आप देख रहे हैं कि नेशनल एजुकेशन सोसाइटी फॉर ट्राइबल student, ठीक है? ये एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है, एक ऑटोनॉमस बॉडी है, बट ये कोई भी कॉन्ट्रेक्चुअल बेस्ड नहीं है, ये परमानेंट जॉब है, ठीक है? तो जो बहुत बेसिक सी चीज़ें हैं जो आप सम वीडियो की स्टार्टिंग में ही जान लेना चाहते हैं तो वो हम आपको वीडियो की स्टार्टिंग में ही बता देते हैं कि ये परमानेंट जॉब है, गवर्नमेंट है और इसमें आप सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके जो एग्ज़ाम है वो अब की बार जो पैटर्न होगा एग्ज़ाम का वो बदल दिया जाएगा। जिस तरह आपके के वी एस वगैरह के एग्ज़ाम होते हैं उस तरीके का अब की बार इसका एग्ज़ाम होगा, ठीक है। इसमें कुछ post हैं, टीचिंग और Non Teaching post हैं, तो वो हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले principal, vice principal, PGT, TGT, art teacher, music, physical, librarian, counsellor, staff nurse, hostel warden, accountant, ठीक है, senior secretaryist, junior catering assistant. तो इसमें आप ऐसे देख रहे हैं लगभग हमारे पास इतनी सारी पोस्टें हैं। तो आप जिस post के लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं, ये सभी के लिए बहुत अच्छा ऑफर है। आप प्रिंसिपल से लेकर स्वीपर तक की हर एक post के लिए अगर जिस पे भी आप अपनी एलिजिबिलिटी देखते हैं आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको अच्छा खासा इसमें वेतन भी मिलने वाला है। हम आपको सारी चीज़ें बताएंगे। ये एकलव्य मॉडल रेसिडेंटियल रेसिडेंटियल स्कूल है, ठीक है। हम आपको सारी चीज़ें बताते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि आपकी एज लिमिट, क्वालिफिकेशन वगैरह क्या होना चाहिए। तो डायरेक्ट हम आते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करेंगे आपका, क्योंकि आपका समय बहुत कीमती है। और जिन बच्चों को ये, कुछ बच्चों ने, मैंने एक वीडियो लगाया था, एक वीडियो हमने अभी हाल ही में पोस्ट किया था तीन चार दिन पहले, टीचर का ही था मेरे ख्याल से, मैंने नवोदय का पोस्ट किया था। तो उसमें बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किया था, अरे फेक है, फेक है, फेक है। तो बच्चों हम आपको बता, नहीं वो उत्तर प्रदेश शिक्षक भर्ती का था, हाँ। तो उस पर मैंने पोस्ट किया था तो बहुत सारे बच्चों ने कमेंट कर दिया था कि अरे मैम ये तो फेक है, आप तो हमको गलत बताती हो। तो ऐसा नहीं है, कोई भी चीज़ फेक नहीं है। अगर आपके लिए यहाँ पर चैनल पर कोई भी चीज़ आ रही है तो वो हर तरीके से ऑथेंटिक है, ठीक है। यहाँ आप ज्वाइंट कमिश्नर निस्ट के सिग्नेचर भी देख सकते हैं, ठीक है। तो ये अपने आप में एक पॉजिटिव है, इसको कोई भी बच्चा फेक नहीं बोलेगा, ये रियल है। अब हम जान लेते हैं हमारी post, उनकी सैलरी, उनका ग्रुप और उसमें एज लिमिट क्या क्या है और साथ ही आपको क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, ठीक है। कोशिश तो यही रहेगी वीडियो ज़्यादा लेंदी ना रहे, लेकिन चार पांच चीज़ों की जब हम लोग डिस्कशन करेंगे तो हो सकता है कि वीडियो थोड़ा सा लेंथी भी हो जाए। तो नेम ऑफ द post है प्रिंसिपल, एक ग्रुप एक ही है, टोटल सेवन फोर्टी इसमें आपको post वैकेंसी खाली मिलेंगी। इसके बाद सैलरी आप देख ही रहे हैं बहुत अच्छी खासी है। पचास साल से ऊपर अगर आप हैं तो आप ये फॉर्म नहीं भर सकते। बाकी S C S T O B C में रिलैक्सेशन है, फिफ्टी फाइव ईयर्स तक में आप लोग कर सकते हैं। ऑलराइट, क्वालिफिकेशन की अगर हम लोग बात कर लें तो आपके पास मास्टर डिग्री होना चाहिए, बीएड डिग्री होना चाहिए। अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो person having twelve year of combined experience as vice principal PGT TGT with minimum four year as PGT and above, मतलब आपके पास कम इन सब का मिला करके बारह साल तक का लगभग एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे तो पीजीटी टीजीटी के कुछ देख लेते हैं। फिर यहाँ पर एक वाइस प्रिंसिपल का भी है, हाँ ये रहा वाइस प्रिंसिपल का। वाइस प्रिंसिपल में भी आपके पास सेवन फोर्टी है और ग्रुप ये भी है, इसमें भी आपको छप्पन हज़ार से लेकर के आपकी एक लाख से एबव सैलरी जाएगी। आगे बढ़ेंगे, काफ़ी बड़ा अपने आप में ये एक पीडीएफ है। अगर हम लोग बात कर लेते हैं पोस्ट ग्रेजुएट यानी कि वही हमारे पीजीटी की, तो पीजीटी में आपको फोर्टी सेवन थाउजेंड से लेकर के एक लाख के आसपास आप देख रहे हैं सैलरी इसमें लिखा हुआ है, ये ग्रुप बी का है, ठीक है। और आप किसके लिए अप्लाई कर सकते हैं तो इंग्लिश, हिंदी, कोई भी रीजनल लैंग्वेज है आपकी, ठीक है, बायोलॉजी, हिस्ट्री, ये सारे सब्जेक्ट्स हैं। एज जो है वो आपकी चालीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। S C, S T, O B C other category के आते हैं तो आपको पचपन साल तक का रिलैक्सेशन मिल जाएगा, ठीक है, रिजर्वेशन के थ्रू। एसेंशियल एजुकेशन आप पीजीटी की बात कर लें तो आपको English, Hindi, physics, chemistry, math, zoology, botany, biology, history, geography, commerce, accounting, ठीक है, फिर आपके मतलब इकोनॉमिक, रीजनल लैंग्वेज जो भी आपका सब्जेक्ट है। इसके अलावा आपको क्या चाहिए होगा, candidate posing master, master degree होनी चाहिए। इसके बाद आपको बीएड होना चाहिए। In case of integrated four year degree course BEd is not required. अगर जैसे कि जो बच्चे इंटीग्रेटेड कोर्स कर रहे हैं यानी कि जो दो डिग्रियाँ एक साथ वाला भी नया निकल के आया है एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से, अगर आपके पास वो है तो आपके पास बीएड नहीं भी है तो भी चलेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बाकी आप लोग अगर चाहें तो ये आराम से पीडीएफ पढ़ भी सकते हैं। कंप्यूटर साइंस की अगर हम लोग बात कर ले पीजीटी में तो ग्रुप बी का है, सेवन फोर्टी आपके पास टोटल post है, सैलरी आप देख ही रहे हैं, एज वेज सब कुछ बिल्कुल सेम है। बस आपके पास जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो एमएससी होनी चाहिए कंप्यूटर साइंस से, या फिर आप आईटी हो, फिर एमसी हो रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, एमई और एमटेक कर रखा हो, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, हम लोग टीजीटी की बात कर लेते हैं। टीजीटी ग्रुप बी, ठीक है। टीजीटी में आपके पास जो आप मतलब हिंदी है, इंग्लिश है, रीजनल लैंग्वेज है, ये सब चीज़ें, मैथ्स है, साइंस है, सोशल साइंस है, सैलरी ये रही आपकी, आप देख सकते हैं फोर्टी फोर थाउजेंड से लेकर के वन लाख प्लस आपकी सैलरी जा रही है, not exceeding thirty five year. PGT में आपको चालीस साल, लेकिन S T, S C, O B C और अदर कैटेगरी में आपको पचपन साल इसमें भी है। Principal, vice principal, TGT, PGT सब में अगर आप लोग S T, S C, O B C या अदर किसी ऐसी कैटेगरी से आते हैं जिसमें आपको रिजर्वेशन है तो आप फिफ्टी फाइव ईयर्स तक में भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात कर लें तो four year integrated course of regional college education of N C R T और other N C T E recognised institution in concern subject. इसके बाद आपको Bachelor degree from a recognised university, ठीक है, यानी कि आपने बीएससी और बीए what ever आप लोगों ने जो भी कर रखा है वो। और टीजीटी हिंदी के लिए Hindi as a subject in all the three year of degree courses. अगर आप इंग्लिश के लिए अप्लाई करेंगे तो आपके पास तीनों साल इंग्लिश होना चाहिए। अगर आप मैथ्स के लिए करेंगे तो बैचलर डिग्री इन मैथ्स तो होना ही चाहिए, लेकिन मैथ्स के साथ साथ आपके पास physics, chemistry, electronic, computer science, statistic ये सब भी होना चाहिए, ठीक है। ये है बच्चों हमारा पूरा वीडियो। अब फिर तो ये नीचे आर्ट्स की और इन सब की आ जाएगी, तो अगर आप लोग ये पूरा ही वीडियो देखना चाहते हैं तो आप लोग उसके लिए कमेंट करिएगा, तो फिर हम अपना टेलीग्राम चैनल है, वैसे तो उसमें ज़्यादा बच्चे ऐड नहीं हैं, बट वो इतना एक्टिव भी नहीं रहता है, फिर हम ये पीडीएफ आपको वहीं पे प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। तो आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। ये पीडीएफ जो है टोटल फोर्टी टू पेजेस की है। तो फिलहाल हमने principal, vice principal, TGT, PGT का कर दिया, लेकिन इन केस अगर आपको नर्स, स्वीपर, कुकिंग या फिर हॉस्टल वार्डन इन लोगों का भी चाहिए तो प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो ये पीडीएफ मेरे पास है, चाहेंगे तो हम पीडीएफ भी शेयर कर देंगे और नहीं तो फिर हम इसके ऊपर वीडियो लेकर के आ जाएंगे, ठीक है। तो आपको बता दें कि अभी ये notification आया है, अभी इसमें एग्ज़ाम की कोई भी डेट नहीं आई है, ठीक है। तो अगर आप लोग इच्छुक हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो सिलेबस तो सबका सेम ही रहता है, जैसा कि हमने आपको हर बार बता दें, तो आपके लिए सुनहरा मौका है, आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर अब आपके मन में कोई भी शंका रह गई है तो आप कमेंट बॉक्स करके ज़रूर पूछेगा, ठीक है। और जिन लोगों को भी आगे के जो भी post थी उनके लिए अगर वीडियो चाहिए तो प्लीज़ सर मैम आप लोग कमेंट में बताइएगा, तो हम वीडियो आपके लिए बना देंगे, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली बच्चे इन्हीं के लिए अप्लाई करते हैं, तो बस उतना ही इसीलिए हमने बनाया है, ठीक है गाइस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, keep study, जय हिंद।